फसल सारी बढ़ गई है। अरे फसल का पानी हमें तो। अरे मैं क्यों भी गुंजाइश को नहीं। हमारे कोई नौकरी नहीं है, कोई और नहीं है।
नमस्कार, मेरा नाम है दिनेश और आप देख रहे हैं sikar sandesh. अभी हम हैं सीकर के भढ़ाढर गांव के एक खेत में, जहां कई तरीके की अलग अलग फसलें करी गई है, जैसे टमाटर, तुरई, सरसों, मतीरा और हरी मिर्च। लेकिन अत्यधिक सर्दी पड़ने की वजह से, पाला पड़ने की वजह से ये फसलें लगभग 60-70 प्रतिशत तक बर्बाद हो गई हैं, जो कि किसान के लिए काफ़ी नुकसानदायक है। तो आइए चलते बात करते हैं किसान से और उनसे जानते हैं कि ये किस तरीके से नुकसान हुआ है और किस तरीके से ये सर्दी की वजह से फसलें प्रभावित हुई है।
तो इस मौसम में सबसे बड़ी जो दिक्कत आ रही है वो आ रही है दो चीज़ों की। एक तो आ रही है कि इस समय चार से पाँच डिग्री माइनस में मौसम जा रहा है, रात को इतनी सर्दी हो रही है, पाला जम रहा है और पाला भी इस स्थिति में कि ऐसे लगता है जैसे कि श्रीनगर के अंदर रह रहे हों। सुबह जब उठ कर के किसान देखता है तो ये आप ये आप देख रहे हैं चारों ओर इनके ऊपर पूरा कपड़ा भी लगाया हुआ है और कपड़ा लगाने के बाद के अंदर भी इनको उगाड़ करके देखते हैं जब तो पूरी की पूरी फसल नष्ट हो चुकी है। जबकि कृषि वैज्ञानिक ये बताते हैं कि ये ऊपर से ढकने के बाद के अंदर फसल को अंदर कोई नुकसान नहीं होगा, लेकिन ऐसी सर्दी, ऐसा पाला जिसके अंदर कुछ भी बचा नहीं है। दूसरी दूसरी जो समस्या इस मौसम के अंदर सबसे बड़ी राज्य सरकार की तरफ से आ रही है, ये तो वो कहते हैं वही बात है कि राम राज दोनों किसानों रूस का। तो राज राज इस तरह से रूस गया कि बिजली की जो समस्या है, बिजली की ट्रिपिंग जो लगातार ट्रिपिंग आ रही है, बिजली समय पर आ नहीं रही है, पूरे दिन के अंदर चालीस से ज़्यादा बार कटौती होती है। जो लाइट बारह बजे शुरू होती है वो रात को ग्यारह बजे तक चलती है। ये तो राज की तरफ से है। दूसरी तरफ इनका जो मुआवजा मिलना चाहिए, बड़ी बड़ी घोषणाएं होती हैं कि प्रधानमंत्री फसल बीमा के अंदर मुआवजा मिलेगा किसान को, वो प्रधानमंत्री फसल जो बीमा है उसके अंदर पाले का कोई नाम ही नहीं लिखा हुआ कहीं पे।
सर मैंने मेरा खेत का मायने तोरियों, मतीरा और मिर्च बारह की ही बाके माय सत्तर परसेंट ये पाला खराबी हो चुकी है। और एक मायने अब थे ए हिंजी की सामने ही तो देख लियो साहब। साहब लागत मतीरा का बीज का चालीस हजार रुपया एक किला का लगेड़ा ही, मिर्चा का दो रुपया एक बूटा का बोझा का लगेड़ा ही, ऐसा हमारी लागत आड़ी है। और मल्चर ए जगह ऊपरला ही इका ए अलग ही और हमारी मेहनत अलग है, बेड बनाया बाकी अलग है।
अब ये आपके सामने टमाटर की फसल है और इसकी हालत आप देख लीजिए कि सारा ये जल चुका है, जबकि इसके ऊपर ये लगाया हुआ भी है ये, ताकि फसल की सर्दी से बचाव हो सके। लेकिन उसके बावजूद जो जिस तरीके से टमाटर की फसल बर्बाद हुई है, ये काफ़ी चिंताजनक है। तो इस वीडियो में हमने देखा कि किस तरीके से अत्यधिक सर्दी की वजह से किसानों का नुकसान हुआ है, लेकिन वर्तमान दौर में सरकारों की जो नीतियां हैं उसकी वजह से भी किसान को किसी तरीके का फ़ायदा मिलता नहीं नज़र आ रहा है। अगर आपके आसपास भी किसानों की किसी तरीके की समस्या है या इसी तरीके से फसलें बर्बाद हुई है अत्यधिक सर्दी की वजह से, तो उसके बारे में भी आप हमें कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताएं। sikar sandesh के माध्यम से हम कोशिश करेंगे कि आपकी इन परेशानियों को जिम्मेदार अधिकारियों तथा जनप्रतिनिधियों तक पहुंचा सके। sikar sandesh के साथ बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।